नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। jharkhand की भर्ती दौड़ में एक और की मौत, चौबीस बेहोश। इस तरह की खबर सुनना बहुत दुखद होता है, चाहे वो किसी भी राज्य की हो, चाहे वो किसी भी आ, प्रकार की भर्ती हो, लेकिन अगर किसी भी अभ्यर्थी का ऐसा आ, हाल हो तो बहुत दुख होता है। क्या खबर है देख लेते हैं। तो jharkhand में विभिन्न केंद्रों पर उत्पाद विभाग में सिपाही पद पर बहाली के लिए आयोजित दौड़ में मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। साहिबाबादगंज के जैप नौ कैंपस में दौड़ के दौरान बेहोश हुए एक और अभ्यर्थी ने रविवार को अपना आ, को दम तोड़ दिया। वह शनिवार को ही बेहोश हुआ था। इसके बाद अस्पताल में इलाज चल रहा था। मृतक बाईस वर्षीय विकास लिंडा रांची जिले के नामकुम के रामपुर गांव निवासी बिजला लिंडा का पुत्र था। इधर रविवार को भी दौड़ के दौरान 24 अभ्यर्थियों के बेहोश होने की सूचना है। इनमें मेदिनीनगर के चिया चियाकी हवाई अड्डा परिसर में नौ और हाजिरबाग के पदमा केंद्र में पंद्रह अभ्यर्थी बेहोश हो गए। प्रशासन के अनुसार 22 अगस्त से राज्य के विभिन्न केंद्रों पर शुरू शारीरिक दक्षता परीक्षा में दौड़ के दौरान अब तक 11 अभ्यर्थियों की मौत हो चुकी है। वहीं कई का इलाज जारी है। अकेले साहिबाबादगंज में अब तक 90 अभ्यर्थियों की तबीयत बिगड़ने की सूचना है, जिन्हें स्वास्थ्य स्वस्थ होने के बाद घर भेजा जा चुका है। अब तक राज्य में 11 अभ्यर्थियों की हो चुकी है मौत। jharkhand पुलिस की आईजी अभियान अमोल वी ओम होमकर ने रविवार को अपने वीडियो संदेश में कहा कि राज्य में सात केंद्रों पर शारीरिक जांच परीक्षा चल रही है। दुर्भाग्यवश के कुछ केंद्रों में दौड़ के दौरान रविवार तक ग्यारह अभ्यर्थियों की मौत हो चुकी है। अब इस तरह की खबर सुनने के बाद बहुत दुख होता है और सबसे पहला सवाल एक ही दिल में उठता है, वो आपके भी उठ चुका होगा, ऐसा क्या है कि इतनी मौतें हो रही हैं। हर प्रकार, हर विभाग और हर राज्य भर्ती कराता है और उसमें दौड़ भी होती है, लेकिन इतनी बड़ी संख्या में अगर बच्चों की मौत हो रही है तो ये एक जांच का विषय है। क्या ऐसी समस्या आ रही है कि वहाँ पर बच्चों की मौत हो रही है? क्या गर्मी बहुत ज़्यादा है? अगर गर्मी ज़्यादा है तो शायद विभाग को अभी इस दौड़ को रोक कर महीना या डेढ़ महीने बाद कराना चाहिए। यदि अगर बच्चों में पोषकता की कमी है या फिर कह लीजिए कि वो थके हुए हैं इतने ज़्यादा, कहीं से दूर दूर से चल के आ रहे हैं, जिसकी वजह से वो नेक्स्ट डे फुल्ली प्रिपेयर्ड नहीं हैं, अच्छे से नाश्ता पानी नहीं कर रहे हैं और फिर दौड़ रहे हैं, तब गिर जा रहे हैं, तो ये भी एक चिंताजनक का विषय है। इस पर विभाग को, सरकार को कदम उठाना चाहिए कि अगर बच्चे इस तरीके से दौड़ देने आ रहे हैं तो उनको चिन्हांकित करिए, उनकी पोषण की ध्यान दीजिए, उन्हें कुछ अपनी तरफ से जो बच्चे लग रहे हैं कि गड़बड़ हैं उनको कुछ नाश्ता पानी अपनी तरफ से करवाया जाए।
और यदि अगर गर्मी बहुत ज़्यादा है तो अभी इसको डिले कर दिया जाए। नौकरी मिलती रहेंगी और पद बनते और कम होते रहेंगे, लेकिन अगर किसी व्यक्ति की जान जा रही है तो इससे बड़ी कोई भी नुकसान नहीं है। विभाग सरकार से उम्मीद है, रिक्वेस्ट भी है, अगर वीडियो वहाँ तक पहुँचेगी तो प्लीज़ इस पर ध्यान दीजिए कि इतनी जो मौतें हो रही हैं वो क्यों हो रही हैं, इस पर थोड़ा सा नज़र डालिए, कारणों का पता करिए, हो सके तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, सच्चाई है, तो इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाइए और एक या डेढ़ महीने बाद इस दौड़ को कराइए ताकि आपको अभ्यर्थी भी अच्छे मिलेंगे, फुल स्ट्रेंथ के मिलेंगे और किसी की भी जान नहीं जाएगी। लास्ट तक आपने वीडियो देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।